आज मैं आप सबको बताऊंगा कि आप UKPSC एक्जाम कैसे क्रैक कर सकते हैं इसके लिए कुछ जरूरी टिप्स हैं जो मेरी तरब से हैं आपके लिए तो पहला है कि जब तक आपके पास determination नहीं होगा तो आप कोई भी एक्जाम क्रैक नहीं कर सकते हैं So the first thing what you should have is determination Right और next है आपके पास proper planning होनी चाहिए Right तो जब तब proper planning नहीं होगी आप कोई एक्जाम क्रैक नहीं कर सकते हैं कहीं आप ऐसे ना मिट जाएं कि चलो यार एक्जाम देते हैं कम से कम कुछ तो knowledge मिलेगी, नहीं, knowledge लेने के लिए एक्जाम माद बैठो, बैठो तो try to crack that exam, right, do not play with your life, क्योंकि time और age किसी का बेट नहीं करती है, right, so third point you should have, you should have good study material, so, आप अपने circle में या market में easily available, जो सबसे best material है, चाहे हो किसी भी language में हो, Hindi या English, आप उसको खरीदेगे, Okay, next है आपके पास newspaper reading, this is one of the important habits you should start with, तो reading habits में आप कौन-कौन से newspaper पढ़ सकते हैं, वो है, जैसे the Hindu है, आपके पास tribune है, आपके पास times है, आपके पास, या economics times है, आपके पास, यह one of the good newspapers है, market में, जो आपकी reading habits और knowledge को बढ़ाते हैं, केवल reading ही ज़रूरी नहीं है, साथ में, अगर आपको कुछ hard words लगें, तो आप उनका बतलब निकालें, और वो आपको बहुत मदद करेगा, इससे आपके vocabulary बढ़ेगी, और जो English का तो section होता है, वो आप उसको crack करने में आपको मदद मिलेंगे, right, so next is, आपके पास magazine, की habit आप डाले, कुछ magazine साबताइक होते हैं, कुछ magazine आपके मासिक होते हैं, तो इनमें से आप कोई भी magazine उठाएं, और उसको पढ़ना शूरू करें, इससे क्या होगा, कि आपने जो newspaper में पढ़ा है, वो आप magazines में और चीदरिके से cover कर सकते हो, और वो आपके दिमाग में ज्यादा दिनों तक रहेगा, right, magazines पर से कुछ examples है, जैसे पीडी हो गया, बतला प्रित्योगिता दरपण, जिसे हम कहते हैं, और भी वह सारे magazines है, जैसे समसमाई की हो गया, जो कि काफी easily available है, थोड़ी सस्ती भी है पीडी से, लेकिन सस्ते से कोई कोई फरकने पड़ता है, नॉलेज़ से पड़ता है, okay, so the next thing you should have, कोई भी UKPAC के एक्जाम जब करें, तो उसमें एक उतराखंड से related, knowledgeable questions आते हैं, जिसके लिए मैं आपको कुछ books बताऊंगा, और जो मैं आपको बूद दिखाऊंगा भी, ये वाली एक किताब है, जो की बारे में इसमें काफी विस्तार से समझाए गया है, next है, ये वाली उतराखंड yearbook, this is one of the good book, जिसमें आपको पूरे साल भर का जो भी knowledge है, उतराखंड के बारे में आपको मिल जाएगा, तीसरी जो चीज है, उतराखंड में अभी ने टेस्ट में ये जो समसमायकी वाली कित किताब निकली है, जो हम आपके दिखाऊंगा, जो कि कुछ इस प्रकार से है, उतराखंड समसमायकी ये हर महने में निकलती है, जो आपको काफी मदद करेंगे, so ये तीन किताबे में इन तरब से हैं, जो आप यूज़ कर सकते हैं, अपनी knowledge को बढ़ाने के लिए, next